हे गाइज, आज के इस वीडियो सीरीज़ में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जॉब्स क्यों नहीं मिल पाते या फिर जॉब मिलने में ऐसी क्या बड़ी दिक्कत हमें फेस होती है जिसकी वजह से हमें बहुत सारा टाइम लगता है, या फिर आ, कुछ कह सकते हैं ना गाइज कि क्वालिटी होने के बाद भी हमें जॉब्स नहीं मिलते, तो हमारे मन में एक निगेटिविटी सी छा जाती है कि यार हमने ऐसी कौन सी गलती कर दी जिसकी हमें ये सज़ा मिल रही है। तो आज का जो वीडियो है, ये वीडियो इन्हीं टॉपिक्स पे होगा, इन्हीं टॉपिक्स पे हम डिस्कस करेंगे कि ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें जिनको रेक्टिफाई करके अगर हम फुलफ़िल करेंगे सो डेफिनेटली उसके थ्रू बहुत कुछ अच्छा बेनिफिट्स हमारे लाइफ में हमें मिल सकता है। तो आ, ये जो वीडियो सीरीज़ है इनमें मैं आपको तीन सेक्शंस में बताऊंगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिनको आप ओवरकम करके इन सारे पॉइंट्स को, इन सारी चीज़ों को फाइंड आउट करके टॉप टू बॉटम से आ, मिटा सकते हो। सो, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दो तीन चीज़ें बताना चाहता हूँ गाइस कि जॉब्स न मिलने के बेसिक रीजंस क्या होते हैं। ये रीजंस बहुत ही जेन्युइन रीजंस है, हंड्रेड परसेंट रीजंस है कि सबसे पहले हमें क्वेश्चंस आता है कि हमें जॉब्स क्यों नहीं मिल रहा है। तो इसका बेसिक रीजंस गाइस, दो तीन रीजंस आप चेक कर लीजिए। आपके पास डिग्री नहीं है, आपके पास जो किस भी जॉब को आप अप्लाई कर रहे हो उसके बारे में टेक्निकल स्किल्स नहीं है, आपके पास क्वालिफिकेशंस नहीं है, या फिर मैं कहूँगा आपके पास सर्टिफिकेशंस नहीं है। अगर दो तीन चीज़ें आपके पास होगी तो आपको ये जॉब्स बहुत ही जल्द से जल्द मिल सकता है, क्योंकि जैसे ही सर्टिफिकेशंस आप किसी कंपनी को शो करते हो या स्किल्स शो करते हो सो डेफिनेटली उस स्किल्स की बेस पे आपको ये जॉब्स मिल जाता है। तो नाइन्टी परसेंट लोगों को मैंने देखा है आफ्टर डिग्री या फिर आफ्टर क्वालिफिकेशंस भी ये जॉब्स मिल जाता है। तो क्या करना है, तो आपको सबसे पहले सर्टिफिकेशंस करना है, स्किल्स लेनी है, कॉम्पिटिटिव जो कुछ भी स्टडी आप कर रहे हो उसको डीप में स्टडी करना है। डेफिनेटली हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं कह सकता हूँ कि आपको इसके थ्रू जॉब्स मिलने के चांसेस है, वो चांसेस डेफिनेटली बढ़ जाएंगे। सो, uh, हमारी जो इंडस्ट्रियल थिंकिंग होती है गाइज, यहाँ पे हम हमेशा टेक्निकल थिंक करते हैं, एनालिटिक्स थिंक करते हैं, लेकिन हमेशा हमको बेसिकली थिंक करना बहुत ज़रूरी है कि ग्राउंड लेवल पे क्या कर सकते हैं। तो ग्राउंड लेवल पे अगर आपके पास सर्टिफिकेशंस नहीं होगा, नॉलेज नहीं होगा, स्किल्स नहीं होगी, सो डेफिनेटली जॉब के लिए चैलेंज हो जाएगा। ये मेरा ओपन चैलेंज है, इन चीज़ों को फॉलो कीजिए, डेफिनेटली आपका करियर ब्राइट होगा आगे चल के गाइस।